आर जेसी नियूज हम कराएंगे आपको सच से रूवरू आग पर काबू पालिया जाता था लेकिन लगभग दो साथ से लगाता थारा सरकिल छेतर में गरीबों के आशियाने जल रहे हैं सरकिल में मात एक छोटी सी गारी के सहारे चल रहा है मोहन गंच फायर स्टेशन जिससे कभी तो सूचना देने पर बता दिया जाता है कि गारी दूसरी जगा गई है आज आएगी तो भेज देंगी समय पर गारी ना पहुँशने पर तब तक आग अपना खेल दिखा चुकी होती है और गरीबों के कच्चे मकानों में लगिया घरों को पूरी तरह खाक में मिला चुकी होती है वही प्रिशाशन पूरी तरह से आग बंद करके तमाशा देखता रहता है ना तो कोई वहाँ पहुशता है और ना तो कोई राज नेता वहाँ पहुशता है इस हाल में गरीबों की मदद कौन करेगा आज फिर एक बार तिलोई तहसील छेत्र में ग्राम सबा रामपुर में दो सगे भाई रामकरन सिंग वर राम सिंग के घर में अचानक आग लगने से पूरे गाउं में अफरतफ़ी मच गई और लोग आग बुझाने का प्रयास में जुट गए वहीं फार स्टेशन को सूच ना दी गए लेकिन मौके पर फार स्टेशन की कोई गारी नहीं पहुची देखते ही देखते आग की तेज लप्तों ने उग्रूरूब धारन कर लिया और दोनों भाईयों के ग्रस्ती जलकर खाक हो गई जिससे घर की समस्त ग्रस्ती और लगभत 40 कुटल गेहु जलकर खाक हो गई वहीं दूसरी और ग्राम सबाब बेसरावा के पूरे सुर्ज कूर में एक घर में लड़की की शादी की तैयारिया जोरों से चल रही थी घर पर बारात आनी थी लेकिन शायद कुद्रत को कुछ और ही मन्जूर था तभी अचानक उसी घर को आग ने अपनी लब्तों में जलाकर शादी की समस्त सामागिरे को खाक कर दिया इतनी बड़ी बड़ी घटनाए होने के बावजूद भी प्रिशाशन पूरी तरह से आग बंद करके लगातार तमाशावीन बना हुआ है ना तो मोहन गंज फायर स्टेशन में कोई बड़ी घारी आ रही है ना तो पीडित को प्रिशाशन की तरफ से उचिस्ता योग प्रदान हो पा रहा है कितने का नुक्सान हो आपको क्या नाम है भाहिक आपको प्राम सी दोनों मकान आपी दोनों लोग हाँ